बोजपूरी फिल्म इंडस्ट्री के सबसे बड़े सूपरस्टार पवन सिंग इन दिनों मुसीबत में गिरे हुए हैं आपको बता दें कि एक समय पवन की सूपरस्टार एक्ट्रेस रही अक्षरा सिंग ने उन पर ऐसे आरोप लगाए हैं जिसके बाद बोजपूरी फिल्म इंडस्ट्री में एक सहलाब सा आ गया है बता दें आपको कि एक्षरा ने पवन के खिलाफ F.I.R. दर्च की है जिसमें महिला के अपमान की बात कही गई है बड़ी बात यह है कि अक्षरा सिंग ने यहां तक कह दिया है कि पवन सिंग ने उन्हें मजबूर किया ताकि वो अपनी जिन्दगी खत्म कर लें लेकिन वो इन सब चीजों पर ध्यार नहीं दे रही है और वो अपनी जिन्दगी को और आगे बहतर तरीके से जिएंगी वहीं बताया यह जा रहा है कि अक्षरा सिंग ने ये भी आरोप लगाया है कि पवन सिंग ने उन्हें इंडस्ट्री से निकलवाने की पूरी कोशिश की है और माया नगरी मुंबई के थाने में उन्होंने पवन के खिलाफ F.I.R. भी दर्च कराई है हाला कि सूपरस्टार पवन सिंग और अक्षरा सिंग के विवाद में भोचपूरी एक्टर्स बचते हुए नजर आ रहे हैं लेकिन खबरे हैं कि हाली में भोचपूरी इंडस्ट्री की हॉट एक्टरेस आमरपाली दुबे से जब पूछा गया कि इस मामले में आपका क्या कहना है तो आमरपाली ने कहा कि ये पवन और अक्षरा के बीच का मसला है और इस मसले के बीच में कहना कहीं से भी सही नहीं है हाँ बस मैं इतना कह सकती हूँ कि अक्षरा सिंग एक बहतरीन अक्ट्रेस है साथ ही एक बहतरीन इंसान है और वहीं पवन के लिए उन्होंने कहा कि अगर पवन ने ऐसी गलती की होती तो वो दुनिया को जरूर बताते लेकिन अगर पवन चुप हैं तो उसके पीछे कोई ना कोई वजय जरूर है बड़ी बात यह है कि कहीं न कहीं आमरपाली ने बातों ही बातों में अक्षरा सिंग को पूरी तरीके से सपोर्ट कर दिया है अब देखना दिल्चस्प होगा कि इस मामले में और क्या नया मोड निकलता है लेकिन एक बात तै है कि पवन सिंग की गिरफतारी बहुत जल्द संभब भी हो सकती है क्योंकि जितनी धारा है यहाँ पर अक्षरा सिंग में उनके खिलाफ ठोकी है लगबग लगबग पवन का जिल जाना तैम आना जा रहा है एनपी न्यूज रूम से अभिलाश पांडे की रिपोर्ट